नमस्कार, sonalika gourmet kitchen में आपका स्वागत है।
सबसे पहले हम Chicken को उबालते हैं। 250 ग्राम Chicken बोन वाला हमने लिया है। बराबर मात्रा में पानी डालें, फिर इसमें अदरक डालें, फिर लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा डालें, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ भी हमने डाली है इसमें। फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा Soya sauce डालेंगे जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। नमक डाल लें। अब इसको Chicken को बिल्कुल बढ़िया से पकने तक पकाएँगे। इस बीच हम एक बड़े से बोल में mayonnaise ले लेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे हम काली मिर्च, थोड़े से Chili flakes, थोड़ा सा नमक क्योंकि mayonnaise में ऑलरेडी नमक होता है, थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ यहाँ पे हमने ली है, Lettuce और Spring onions जो कि हरे वाले प्याज होते हैं ना, वो वाले हमने यहाँ पे ले लिए है। सारी सामग्री को हम क्या करेंगे कि mayonnaise वाले बोल में डालेंगे। तो एक एक करके सारी सामग्री को हम इसमें डालेंगे। इस बीच Chicken हमारा जब बिल्कुल बढ़िया से पक जाएगा, गल जाएगा ना, तो उसको हम बोन पीसेस को अलग कर देंगे और सारे Chicken को श्रेडेड रूप में ले लेंगे। ये वाला हमने इस तरह से तैयार कर लिया है, हड्डी को अलग कर दिया है, सॉफ्ट पीसेस इधर यहाँ पे ले लिए हमने। ये वार्म है अभी। अब लास्ट में थोड़ा सा इसमें से डाले आप ओरिगेनो मिक्स, उसके साथ ही साथ इसमें हम थोड़े से नींबू के रस को हम डालेंगे, दो से तीन बूंद डालना हमें, ज़्यादा बिल्कुल ना डालें। और इसको हम बढ़िया से मिला देंगे। ये देखिए हमने आधा तो लिया है पर कुछ बूंदे ही डाली है, तो इसको अच्छे से मिला दे। अब इस सैंडविच को तैयार करने के लिए हम ब्रेड लेंगे। दो बड़े साइज़ की यहाँ पे सैंडविच ब्रेड हमने ली है। थोड़ा सा बटर लगा लेंगे दोनों स्लाइसेस पे बढ़िया से, और उसके बाद जो हमने स्टफिंग तैयार किया है उसको डालेंगे। तो उसके पहले हम ब्रेड्स को अलग कर लेते हैं और इस वाले लेयर पे हम स्टफिंग डालेंगे और दूसरे वाले से ऊपर उसको सैंडविच करना है। तो इस तरह से जितनी मात्रा हमने बनाई है, दो सैंडविच ब्रेड तैयार होगा हमारा। तो इस तरह से स्प्रेड कर ले बहुत ही बढ़िया से, और इस तरह से दूसरे वाले ब्रेड को डाल करके हल्के हाथों से इसको दबा दे ताकि इसका शेप बहुत अच्छा आए। अब इसको तिकोने आकार में काट ले, आप साइज़ अपने हिसाब से ले सकते हैं। हमने इसको ऐसे काटा है और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और सॉफ्ट सैंडविच तैयार है। Chicken sandwich का आनंद लें। ऐसे ही नई रेसिपीज़ के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर से दबाएं। Thank you.